ISRO की आज की उपलब्धि वाकई में शानदार है, वाकई में बेमिसाल है। उन्नीस सौ बासठ के फरवरी महीने में होमी भाभा और विक्रम साराभाई के दूरदर्शिता के कारण इनकोस्पार की स्थापना की गई। इनकोस्पार यानी कि Indian National Committee on Space Research. और इनमें से जो पहले व्यक्ति शामिल थे, पहले पांच चार व्यक्तियों में से जो शामिल हुए थे इनकोस्पार में, एपीजे अब्दुल कलाम थे। इसके बाद में उन्नीस सौ उनहत्तर में अगस्त के महीने में विक्रम साराभाई, जो हमेशा अंतरिक्ष विज्ञान और अंतरिक्ष अनुसंधान को विकास के दृष्टिकोण से देखा करते थे, उन्होंने ISRO की स्थापना की। उन्नीस सौ बहत्तर और उन्नीस सौ चौरासी के बीच में सतीश धवन आए और उन्होंने, मैं समझता हूं, अद्वितीय नेतृत्व दिखाया। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से, तकनीकी दृष्टिकोण से, मैनेजमेंट के दृष्टिकोण से जो योगदान उनको, उनका रहा है वो बिल्कुल बेमिसाल योगदान रहा है। उनके साथ ब्रह्म प्रकाश जी भी थे और ब्रह्म प्रकाश हमारे एकमात्र व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने हमारे परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम और अंतरिक्ष अनुसंधान कार्यक्रम में भी परिवर्तनकारी योगदान रहा है। सतीश धवन के बाद यू आर राव से शुरुआत हुई और कई चेयरमैन आए और उन्होंने अपनी विशेष योगदान दिया ISRO को और हमारे अंतरिक्ष कार्यक्रम को। आज जो हम सफलता देख रहे हैं, ये एक सामूहिक संकल्प, एक सामूहिक कामकाज और ये जो कहते हैं कलेक्टिव टीम एफर्ट का नतीजा है। ये सिस्टम का नतीजा है, एक व्यक्ति का नहीं है, पर ये एक सिस्टम का है जहां लोग आप एक टीम वर्क के साथ एक सामूहिक मानसिकता से काम करते हैं। और पिछले कुछ वर्षों में ISRO की पार्टनरशिप भी, जो, जो भागीदारी है, जो अलग-अलग शिक्षा के संस्थान हैं, निजी क्षेत्र के छोटे-छोटे कंपनियां हैं, स्टार्टअप्स जिसे आज कहते हैं, उनके साथ जो भागीदारी का कार्यक्रम ISRO की तरफ से हुआ है, उसका भी असर हम देख रहे हैं। आज का क्षण हमारे लिए एक बहुत गर्व का क्षण है और हम ISRO को सलामी देते हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।